नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। क्या congress कार्य समिति के सदस्य और लोकसभा सांसद Shashi Tharoor आखिरी बार लोकसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं? इस सवाल का जवाब उन्होंने खुद दिया है। उनका कहना है कि युवाओं को चुनाव लड़ने के लिए अवसर दिए जाने चाहिए। उनका मानना है कि एक समय पर आकर युवाओं के लिए जगह बनानी पड़ती है, इस तरह की उनकी सोच है। हालांकि राजनीति में एक और नारा रहा है कि कभी भी ना मत कहो। बता दें, थरूर के इस बयान के बाद कयास लगाए जाने लगे हैं कि ये उनका 2024 लोकसभा चुनाव आखिरी हो सकता है। बीते दिन लोकसभा चुनाव को आखिरी बार लड़ने के बारे में थरूर ने तिरुवनंतपुरम में कहा कि इस बारे में कोई आखिरी फैसला नहीं लिया गया है क्योंकि ये राजनीति है। दरअसल कहा जा रहा था कि एक टीवी शो के कार्यक्रम में थरूर ने बार-बार दोहराया कि 2024 का लोकसभा चुनाव तिरुवनंतपुरम सीट से आखिरी बार लड़ सकते हैं। हालांकि उन्होंने स्पष्ट किया कि उन्होंने ऐसा कभी नहीं कहा है। उन्होंने कार्यक्रम में कहा था कि उन्हें लगता है कि यह उनका आखिरी चुनाव होगा। congress नेता का कहना है कि अगर वह तिरुवनंतपुरम से चुनावी मैदान में उतरते हैं तो वह ऐसे लड़ेंगे जैसे कि यह उनका आखिरी चुनाव होगा। बता दें, लोगों के लिए अपनी सर्वश्रेष्ठ कोशिश भी करेंगे। congress नेता थरूर ने साल 2009 में लोकसभा चुनाव में एंट्री मारी थी और उन्होंने केरल के तिरुवनंतपुरम लोकसभा सीट से विजय हासिल की थी। वह लगातार इस सीट से 3 बार जीत हासिल कर संसद पहुंचे थे। इस बार वह चौथी बार चुनाव तिरुवनंतपुरम से लड़ सकते हैं। अपनी पहली चुनावी लड़ाई में थरूर ने अपने निकटतम सीपीआई प्रतिद्वंदी पी रामचंद्रन नायर पर 90,000 से अधिक वोटों के बड़े अंतर से उन्हें हरा दिया था। उनकी ये बड़ी जीत थी जिसका अंदाजा congress ने नहीं लगाया था। Shashi Tharoor ने इस सफलता के बाद 2014 और 2019 के लोकसभा चुनावों में निर्णायक जीत के साथ इस सीट पर अपना कब्जा बरकरार रखा।